हर्षवर्धन त्रिपाठी, मैं अगर आपके पास आ जाऊं इस समय, इसका क्या असर हुआ जिस तरह से राजनीतिक दलों ने उठाया इस पूरे मामले को, और आज एक तस्वीर हमारे सामने आई है, आपका क्या आकलन?
निधि, सबसे पहले तो मैं ये कहूंगा कि देखिए, भारत की राजनीति में कोई भी राजनीतिक दल हो, शायद इसके पहले ये उदाहरण देखने को नहीं मिला है कि किसी एक उद्योग घराने को किसी राजनेता ने इस तरह से टारगेट किया हो। आज राहुल गांधी के लिए बहुत शर्मसार होने वाला दिन है, और सिर्फ राहुल गांधी के लिए नहीं है ये। आप अगर ध्यान से देखें तो जो लोग बहुत अपशब्द कह रहे थे, जिस तरह के नारे गांधी प्रतिमा के नीचे बैठकर लगा रहे थे, और मुझे तो आज आश्चर्य हो रहा है कि आज अगर महात्मा गांधी और जमनालाल बजाज होते, जिनको कैपिटलिस्ट गांधीवादी कहा जाता था, तो आज उनके बारे में ये लोग किस तरह की बात कर रहे होते। और कांग्रेस पार्टी को यह बात तो समझनी ही चाहिए, क्योंकि उन्होंने इस देश की स्वतंत्रता के बाद की पहली सरकारें और सबसे अधिक सरकारें चलाई। इस देश में उद्यमियों का, उद्योगपतियों का किस तरह का योगदान है ये उनको पता है। और जिस तरह से आज दुनिया में हमारे देश के उद्योगपति, अगर हम अडानी समूह की बात करें तो देश के भीतर और देश के बाहर, देश के भीतर जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का काम अडानी समूह कर रहा है, उसके बावजूद मैं कहता हूं कि अगर अडानी समूह की कंपनियों में गड़बड़ है तो बिल्कुल उसके खिलाफ जांच हो, लेकिन आपको अपनी संस्थाओं पर भरोसा नहीं। आप, और मैं एक बात और कहूंगा, जिस दिन ये रिपोर्ट आई उसके तीन दिन बाद हम मीडिया के लोगों ने भी चलाया कि अडानी के मामले में जितने कर्ज देने वाले बैंक हैं उनसे अलग से रिपोर्ट ले ली गई। किसी ने यह कहा ही नहीं कि भैया जब से नया कानून आया इस सरकार में, तब से पांच करोड़ से ऊपर के कर्ज की मंथली रिपोर्ट देनी होती है, लेकिन कह दिया गया कि बैंक डूब रहे हैं, कह दिया गया कि देश एकदम तबाह होने वाला है। मुझे लगता है कि राजनेताओं को थोड़ा जिम्मेदार होना चाहिए, और महुआ मोइत्रा और संजय सिंह जैसे नेता जो तालियां बजा रहे थे और अपशब्द कह रहे थे, उनको भी इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि देश की अर्थव्यवस्था, देश की इकोनॉमी और ओवरऑल अगर हम कहें तो we the people of India, जो कॉन्स्टिट्यूशन पे हमें भरोसा है, अगर उसको ध्वस्त करने की कोशिश होगी तो ये ठीक नहीं। और आज देखिए, कल कर्नाटक में जीत का शपथ ग्रहण होगा और आज राहुल गांधी के लिए दिन बड़ा मुश्किल वाला दिन होगा उनके लिए।